हाय दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, साल 2022 खट्टी मीठी यादों के साथ में बीत चुका है और साल 2023 में हम दस्तक दे चुके हैं। Pardesi Flight यूट्यूब चैनल की तरफ से आप सभी को नए साल 2023 की बहुत बहुत बधाई, मुबारकबाद, शुभकामनाएं। तो दोस्तों, आज मैं बात करूंगा कि इंडिया से Saudi arab जाने के लिए 2023 में अभी रूल्स क्या है, नियम क्या है, कानून क्या है। जो लोग Saudi arab में काम करना चाहते हैं, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर जाना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूं कि Saudi arab का वीज़ा कैसे मिलता है, Visa Stamping कैसे होता है, कितने दिन में होता है, इमिग्रेशन कैसे होता है, कितने दिन में होता है, इसके अलावा GAMCA मेडिकल क्या होता है और Saudi arab जाने के लिए खर्चा कितना आता है। पूरे डिटेल्स दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूं। इसलिए जो भी लोग पहली बार Saudi अरबिया जाने की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो शुरू करूँ दोस्तों, उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर विजिट कर रहे हैं और इसी तरह की हेल्पफुल जानकारी से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं, खास तौर पर गल्फ वीज़ा, इसके अलावा Visa Stamping, इमिग्रेशन, फ़्लाइट्स और इंडियन पासपोर्ट से रिलेटेड जानकारी चाहते हैं, अपडेट रहना चाहते हैं, तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी हमारी कोई लेटेस्ट वीडियो आए तो उसकी सूचना आप तक सबसे पहले पहुंचे। हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, इसके अलावा इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि इंडिया से Saudi arab जाने के लिए, वहाँ पर काम करने के लिए, वर्क वीज़ा पर जाने के लिए आपके पासपोर्ट पर कम से कम आपकी एज कितनी होनी चाहिए, यानी उम्र कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों, Saudi अरबिया का एम्प्लॉयमेंट वीज़ा का जो रूल है उसके मुताबिक आपकी उम्र आपके पासपोर्ट पर कम से कम 21 साल होनी चाहिए, इससे कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए। अगर इससे कम आपकी उम्र है तो आप एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर Saudi अरबिया नहीं जा सकते। अगर ज़्यादा से ज़्यादा एज की बात करें तो अधिकतर तो 50 एज ही चलता है, इससे ऊपर काफ़ी मुश्किल हो जाता है वीज़ा के लिए, 50 तक ही मुश्किल होता है, लेकिन 50 से अगर ज़्यादा एज हो गया तो फिर काफ़ी मुश्किल हो जाती है। लेकिन जो कंपनियां होती हैं वो ख़ास तौर पर यंग लोगों को लेती हैं, 25 साल, 30 साल, 32 साल, 35 साल के आसपास लेती हैं और बहुत ज़्यादा एज वालों को कंपनी वीज़ा नहीं देती है। तो ये तो बात हो गई दोस्तों उम्र को लेकर। अब बात करते हैं आपको Saudi arab का एम्प्लॉयमेंट वीज़ा कैसे मिलेगा। तो दोस्तों, Saudi arab का अधिकतर वीज़ा, चाहे वो ड्राइवर का हो, टेक्नीशियन का हो, लेबर का हो, हेल्पर का हो, ऑफिस बॉय का हो या अन्य किसी कैटेगरी का वीज़ा हो, वो आपको तीन तरह से मिल सकता है। पहला, आपका कोई फ्रेंड, कोई दोस्त, कोई जानने वाला, कोई रिलेटिव, कोई रिश्तेदार Saudi अरबिया में हो, वो आपको वीज़ा दे सकता है। दूसरा, आप डायरेक्ट ऑफिस से वीज़ा ले सकते हैं। जो ट्रेवल एजेंसियां हैं जिनको लाइसेंस मिला हुआ है, मैन पावर का जो एजेंसी है, चाहे दिल्ली में, चाहे मुंबई में या और अन्य जगहों पर, वहां से आप डायरेक्ट ऑफिस से भी वीज़ा ले सकते हैं।
या इसके अलावा आपके कस्बे में, गांव में जिसको आप जानते हैं, जिस ट्रेवल एजेंट को कि ये काम करता है, भरोसेमंद आदमी है, उसके थ्रू भी आप वीज़ा ले सकते हैं। यानी अगर आपका कोई जानने वाला सऊदी में है तो उससे आप वीज़ा ले सकते हो। आप डायरेक्ट ट्रेवल एजेंसी जो मान्यता प्राप्त है, जिसके पास लाइसेंस है, जो मैन पावर एजेंसी है, उससे आप वीज़ा ले सकते हो। या आपके कस्बे में, आपके गांव में, आपके आसपास जिसे आप अच्छे तरीके से जानते हैं, जो विश्वसनीय हो, भरोसेमंद हो, उससे भी आप वीज़ा ले सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं वीज़ा मिलने के बाद के प्रोसेस का। यानी वीज़ा आपको मिल गया, किसी ऑफिस से मिला या फिर किसी रिलेटिव ने ही सऊदी अरेबिया से आपको वीज़ा दिया है, तो अब आगे क्या होगा। तो दोस्तों वीज़ा मिलने के बाद आपको सबसे पहले मेडिकल कराना होता है। हालांकि सऊदी अरबिया का मेडिकल बिना वीज़ा के भी हो जाता है। ये जो मेडिकल होता है सऊदी अरबिया का, ये किसी ऐसे वैसे सेंटर पर आप नहीं करा सकते। इसके लिए जो गल्फ कंट्री ने अप्रूवल दिया हुआ है, यानी जिनको लाइसेंस दिया हुआ है, जिनको मंजूरी दी हुई है, उन्हीं मेडिकल सेंटर पर आप मेडिकल करा सकते हैं। ऐसे मेडिकल सेंटर को गमका मेडिकल सेंटर बोलते हैं। गमका का मतलब होता है Gulf approved medical centre association, GAMCA, G A M C A, इसी को गमका बोलते हैं। यानी ऐसे मेडिकल सेंटर जिनको गल्फ कंट्री ने मंजूरी दी हुई है मेडिकल करने के लिए, उन्हीं जगह पर आप मेडिकल करा सकते हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करना होता है, फिर उसके बाद उस सेंटर पर जाना होता है। आप अपनी मर्जी के हिसाब से सेंटर नहीं चुन सकते मेडिकल के लिए। जो आपको ऑटोमेटिक अलर्ट होगा अपॉइंटमेंट के समय, उसी मेडिकल सेंटर पर आप अपना मेडिकल कराएंगे। मेडिकल फिट हो जाने के बाद दोस्तों अब बारी आती है Visa Stamping की। तो सऊदी arab का वीज़ा इंडिया में दो जगहों पर स्टाम्प होता है, एक दिल्ली एम्बेसी और दूसरा मुंबई काउंसलेट। अगर वीज़ा का जो वकाला है उसका सबमिशन अगर दिल्ली है तो दिल्ली एम्बेसी में वीज़ा स्टाम्प होने के लिए जाएगा। अगर वीज़ा का जो वकाला है उसका सबमिशन मुंबई है तो मुंबई काउंसलेट में वीज़ा स्टाम्प होने के लिए जाएगा। अब एम्बेसी और काउंसलेट के फ़र्क को जानिए। एम्बेसी जो होती है वो देश की राजधानी में होती है, काउंसलेट जो होता है वो किसी अन्य बड़े शहर में होता है। काउंसलेट को आप ब्रांच भी कह सकते हो, शाखा भी कह सकते हो। यानी ये एम्बेसी के हेल्प के लिए, एम्बेसी के काम को कम करने के लिए, उसके काम को डिवाइड करने के लिए जो ब्रांच खोली जाती है किसी बड़े शहर में, उसको काउंसलेट बोला जाता है। तो मुंबई में भी सऊदी arab का वीज़ा स्टाम्प होता है और दिल्ली में भी स्टाम्प होता है। आमतौर पर सऊदी arab का वीज़ा एक हफ्ते के आसपास स्टाम्प हो जाता है। Stamping के लिए पासपोर्ट, मेडिकल रिपोर्ट और वीज़ा की ज़रूरत पड़ती है। वीज़ा स्टाम्प हो जाने के बाद जब पासपोर्ट वापस मिल जाता है एजेंट को या ऑफिस वाले को, उसके बाद यदि आपका पासपोर्ट ई सी आर है यानी इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड वाला है, आप हाई स्कूल पास नहीं है, तो इमिग्रेशन क्लियरेंस भी लेना पड़ता है। इमिग्रेशन क्लियरेंस जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इमिग्रेशन डिपार्टमेंट करके देता है। ये भी 10 से 12 दिन में हो जाता है। ये पूरी तरीके से ऑनलाइन होता है। इसके लिए कोई पासपोर्ट, वीज़ा या मेडिकल रिपोर्ट एम्बेसी या काउंसलेट में नहीं जाता है। इमिग्रेशन क्लियर हो जाने के बाद दोस्तों अब सीधे टिकट बुक करना होता है। यानी इमिग्रेशन सबसे लास्ट प्रोसेस है, सबसे आखिरी प्रक्रिया है, इसके बाद कुछ नहीं होता है। जब इमिग्रेशन आपका क्लियर हो जाता है उसके बाद सीधे टिकट बुक करना होता है। टिकट बुक करने के बाद फ़्लाइट टाइमिंग से एक दिन पहले या दो दिन पहले या तीन दिन पहले आप मुकीम का अराइवल रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद इंडिया से Saudi arab ट्रेवल करेंगे। क्योंकि कोविड 19 की वजह से अभी मुकीम का रजिस्ट्रेशन चल रहा है, आने वाले दिनों में ये बंद भी हो सकता है। तो बहरहाल अभी आपको मुकीम का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा अगर आप इंडिया से Saudi arab ट्रेवल कर रहे हैं तो। तो ये हो गया दोस्तों पूरा प्रोसेस इंडिया से Saudi arab जाने का 2023 में। अब इसमें एक और चीज़ रह गई है कि आखिर इस पूरी प्रक्रिया का खर्चा कितना आएगा। अगर वीज़ा आपका है, आपके किसी रिश्तेदार ने आपको वीज़ा दिया है, तो फिर खर्चा कितना आएगा ऑफिस का। तो दोस्तों जो ऑफिस वाले चार्ज करेंगे आम तौर पर, क्योंकि मेडिकल आपका अलग होता है, उसमें लगभग छः से सात हज़ार आपका मेडिकल खर्चा आएगा। Visa Stamping इमिग्रेशन लगभग बीस हज़ार के आसपास आएगा। Ticket भी लगभग आप बीस हज़ार के आसपास रखिए, यानी पचास हज़ार के आसपास आप रखिए वीज़ा अगर आपका है तो। इसमें कुछ ज़्यादा भी हो सकता है, कुछ कम भी हो सकता है। और यदि आप वीज़ा किसी ट्रेवल एजेंसी से ले रहे हो, किसी ऑफिस वाले से ले रहे हो, किसी एजेंट से ले रहे हो, तो जाहिर सी बात है कि उसमें ज़्यादा लगेगा। अस्सी हज़ार पर भी आपकी डील हो सकती है, नब्बे हज़ार पर भी हो सकती है, एक लाख पर भी हो सकती है। जैसे आपकी डील हो जाए वीज़ा को लेकर, उसके हिसाब से आपका खर्चा आएगा। तो बहरहाल दोस्तों ये पूरा प्रोसेस है इंडिया से Saudi arab जाने का। इसमें अगर कोई चीज़ आपको समझ में ना आई हो, कोई सवाल आपके जहन में हो, तो वो सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब देने की। इसी तरह की हेल्पफुल जानकारी के लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे फेसबुक पेज को आप लाइक कर लें। इसके अलावा इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करके जरूर जाएँ। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें, खुश रहें। Good bye.